सामाजिक, राजनीटिक, आध्यात्मिक, बिन्ने बिन्ने जीवन के महनु भावों ने जो भाव व्यक्त किये हैं, मैं उसमें अपना स्वर्म मिलाता हूँ सुस्वाजी के व्यक्तित्व के अनेक पहलू थे, जीवन के अनेक पड़ाव थे और हम भारती जनता पार्टी के कारकर्ता के रूप में एक अनन्य नीकट साथी के रूप में काम करते करते हैं अंगिनत अनुभवों, घटनाओं, उसके हम जीवन साक्षी हूँ व्यवस्ता के तहट एक अनुशासन के तहट जो भी काम मिले, उसको जी जान से करना और व्यक्तिके जीवन में बहुत बड़ी उन्चाई प्राप्त करने के बाद भी करना जो भी अपने आपको कारकर्ता मानते हैं उन सब के लिए इससे बड़ी कोई प्रेरा नहीं हो सकती हैं जो सुष्मा जी के जीवन में हमने अनुभव किया हैं इस बार देबनों ने लोकसभा चुनाव नर्ण रड़ने का फैसला किया एक बार पहली भी ऐसा फैसला किया था और वो अपने विचारों में बड़ी पक्की रहती थी तो मैं और वेंकिया जी उनसे मिले उन्होंने मना किया लेकिन जब कहां कि आप करना तक जाईए और विश्यस परिस्तिते में इस मुकाबले मज़ी गए परणाम करीब करीब निसित था लेकिन ये चुनावति भरा काम था पार्टी के लिए मुझे करना चाहिए एक पल का भी ना कहे बिना उन्होंने इसको किया परणाम निसित था फिर भी किया इस बार वह उनको बहुत समझाता रहता था का आप जिंता मत किजी हम सब समाल लेंगे आप एक बार लेकिन इस बार वो इतनी पक्की थी और उनको भी पता था कि साइद कहीं पीछे से मुझे दबाव आ जाएगा इसलिए उन्होंने सारवजे ली गोशा कर दी ताकि कोई किसी का दबाव चले ही नहीं याने वो अपने विचारों की पक्की भी थी और उसके अनुरुप जीने का प्रयाश भी करती है आम तोर पर हम देखके हैं कि कोई मंत्री या कोई सांसत सांसत नहीं रहता है मंत्री नहीं रहता है लेकिन सरकार को उसका मकाम खाली कराने के लिए सालों तक नोटिस पर नोटिस बेजनी पड़ती है कभी कौट कचरी तक होती है सुस्मा जी ने एक प्रकारते सब कुछ समयटने का तही कर लिया था चुनाव नतीजे आये उनका दाई तो पुरा हुआ पहला काम किया मकाम खाली करके अपने नीजी निवास्तान पर वो पहुँच गई सारवदिनिक जीवन में ये सब चीजें बहुत कुछ कह जाती है सुस्मा जी का भाषन प्रभावी होता था इतना ही नहीं है प्रेरग भी होता था सुस्मा जी की वक्तुर्त्व में विचारों की गहराई हर कोई अनुभव करता था तो अभीवक्ति की उंचाई हर पल नए मानक पार करती थी कभी-कभी दोनों में से एक होना तो स्वाभाविक है लेकिन दोनों होना बहुत बड़ी साधना के बाद होता है तो एक क्रिष्ण भक्ति को समर्पित थी उनके मन मंदिर में क्रिष्ण बसे रहते थे हम जब भी मिलते थे तो वो मुझे जैसी क्रिष्ण कहती तो मैं उनको जैद्वार का अदिश कहता था लेकिन क्रिष्ण का संदेश वो जीती थी वो उनकी सियांत्रा को अगर एक प्रून रुप से देखें तो लगता है कर्मन्य वाधी कारस्ते क्या होता है सुस्माजी ने जीवन में दिखाया था अब जीवन की विशेस्ता देखिए एक तरफ शायद उन्होंने सैंकडो घंटों तक अलग अलग फोरम में जम्मू कश्मीर के समस्या पर बोला होगा धारा 370 पर बोला होगा हर फोरम में बोला होगा एक प्रकार से उसके साथ वो जीजान से हर भारती जन्ता पार्टिया राष्ट भक्त विचार के कारकरताओं के लिए इतना जुड़ाव था उस मुद्दे पर जब जीवन का इतना बड़ा सपना पूरा हो लक्ष पूरा हो और खुशी समाती नहों सुस्मा जी की जाने के बाद जब मैं बांसुरी से मिला तो बांसुरी नहीं मुझे कहा कि इतनी खुशी खुशी वो गई है जिसकी शाहिद कोई कल्पना कर सकता है यहने एक प्रकार चे उमंग से भरा हुआ मन उसका नाच रहा था और उस खुशी मेही उस खुशी के पल को जीती जीते वो स्री कृष्ण के चर्णों में पहुँच गई अपने पद को अपनी व्यवस्था में जो काम मिला उसमें स्रेश्ट पनमफराओं को बनाते हुए समकालीन परिवर्तन क्या लाना यह उनकी विशेश्था रही आम तोर पर विदेश मंत्राले याने कोट, पैंट, टाई, प्रोटोकॉल इसी के आसपास प्रोटोकॉल की ही दुनिया हर, विदेश मंत्राले की हर चीज में प्रोटोकॉल सबसे पहले होता है सुस्वाजी ने इस प्रोटोकॉल की पुरी परिभाशा को पीपल्स कॉल में परिवर्तित कर दिया वसुधैल कुटुम कम, विदेश मंत्राले कैसे सिद्ध कर सकता है उन्होंने विश्व भर में पहले हुए भारतीर समुधाय के माध्यम से उनके साथ उस निकटा को जोड़ करके उनके सुखदुक का साती हिंदुस्तान है उसके पास्पोर्ट का रंग कोई भी क्यों न हो उसकी रगों में अगर हिंदुस्तानी खून है तो वो मेरा है उसके सुखदुक उसके समस्या ये मेरी समस्या है ये पूरे विदेश मंत्राले के चरीत्र में परिवर्टन लाना बहुत बड़ा काम था और इतने कम समय में वो परिवर्टन लाई विदेश मंत्राले का embassies का, missions का, mission में बैठे हुए लोगों का इतना बड़ा बडलाव करना कहने में बहुत सरल लगता है लेकिन पल पल एक एक चीज को गढ़ना पड़ता है जो काम से समझी ने किया एक समय था आजाजी के 70 साल करीब करीब देश में करीब करीब 70 पासपोर्ट आफिस थे 77 एक प्रकारजम क्या है सुष्वाजी के कालखंड में मंत्रालाई जनता के लिए होना चाहिए इसका परणाम ये था कि 70 साल में 70 पासपोर्ट आफिस और 5 साल में 505 आफिस पासपोर्ट की यानि कितने बड़े स्केल पे काम होता था और ये काम सुष्वाजी सहज रुप से करती थी उमर में मुझसे छोटी थी सारी मर्यादाओं से वो जूस्ती भी रहती थी जिम्यवारिया निभाती भी रहती थी उमर में भेले मुझसे छोटी थी लेकिन मैं सारवजनी गुरूप से कहना चाहूँगा कि मुझे उनसे बहुत कुछ सिखने को मिलता था विदेश मंत्राले की कुछ परंपराएं बहुत उत्तम प्रकार के परंपराएं मैं नया नया था इनाइटेड नेशन्स में में मेरा भार्षन होना था पहली बार जा रहा था सुश्मा जी पहले पहुँची थी और जैसा मेरा सभाव रहता है मैं बैक टू बैक काम करने की आदत रखता हूं तो मैं पहुचा तो वहीं गेट पर वो रिशीव करने के लिए खड़ी थी तो मैंने कहां चलो आपन अभी बैट लेते हैं कल सुबे मुझे बोलना है बताईए क्या करना है तो सुबाजे बोलने के चले जाएंगे क्या है वह का ऐसा नहीं होता है भाई यह दुनिया भारत की बात करने होती है आप अपनी मनमर्जिस नहीं बोल जाए मैं प्रदान मंत्री था वो मरी विदेश मंत्राले को समालने वाली मेरी साथी मंत्री मों किजे कह रहे अरे भाई ऐसा नहीं होता है तो मैंने का भाई मैं तो कभी न लिखता हूँ और लिखने करके पढ़ना मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता है मैं अपना बोलनूंगा उन्हों का जी नहीं रात को ही मेरे से मैं इतना ट्राविलिंग करके गया था मेरे नवरात्री के उपास चल रहे थे रात को ही वो भी बैठे आप बोलिये विचार बोलिये आप क्या कहना चाहते हैं हम उसको लिखते हैं सबने लिखा ड्राप स्पीच रात को ही तैयार हुई सुबह मैंने उसको देख लिया उनका बड़ा अग्र था कि आप कितने ही अच्छे वक्ता क्यों न हो आपके विचारों में कितने ही साथ देता क्यों न हो लेकिन कुछ फॉरम होते हैं जिसकी अपनी मर्यादाएं होती हैं और जो आवशक होती है यह सुस्माजे ने मुझे पहला ही सबग सिखा दिया था कहने का तात्पर यह हैं कि एक साथी के पास यह होसला होता है कि अपसे जिम्मेबारी कोई भी हो लेकिन जो आवशक है उसको बे रोक टो कहना चाहिए सुस्माजी की एक विश्यता है यहां कोई लोग बोलने की हिम्मत नहीं कर रहे हैं शायद विम्रुदू थी वो नम्र थी वो मम्ता से भरी थी सब था लेकिन कभी-कभी उनकी जबान में पक्का हर्यान भी टच भी रहता था हर्यान भी टच के साथ बात को फटाव से कहना और उसमें टच से मस नहोना बीतर से कन्विक्षन की रुप में प्रगट होता था यह उनकी एक विश्यस्ता थी और यह सारवजनिक जीवन में बहुत कम होता है गुड़ी-गुड़ी बात करने वाले लोग बहुत मिल जाते हैं लेकिन जब जरुरत पड़े तो कठोरता पूरवक चीज को रखना और तब मेरे लिए कौन क्या सोचेगा उसकी चिंता करने के बजाएं इस समय अगर गलत निर्णे हो गया तो नुक्सान होगा मुझे इस गलत निर्णे से बचाना चाहिए पार्टी को बचाना चाहिए साथियों को बचाना चाहिए परिस्तिति को समालना चाहिए इस जिम्मेवारी को निभाने के लिए कभी हर्यानवी भासा का भर्पु रुप्यों करना पड़े तो कभी संकोच नहीं करती थी विवित्यताओं से भरा व्यक्तित्व था जिम्मेवारियों को निभाने के लिए अपने आपको कसना अपने आपको हमेशा एक कायर करता के रूप में समर्बित भाव से कायर करता रहना एक उत्तम कायर करता के रूप में एक सरेष्ट साथी के रूप में बहुत कुछ दे करके गई है बहुत कुछ छोड़ करके गई है सुस्माजे नहीं है विरासत और अमानत हमें देके गई है उस विरासत और अमानत को कभी कभी जरूर पड़े तो सजाना बता है और वही सुस्माजी को सत्ची सद्धान्जली होगी सुस्माजी की जो ताकत ही उसकी कुछ जलग मैंने बांसूरी में अनुभव की जिस प्रकार से सुस्माजी गई उस पल्म को समालना बहुत मुश्किल काम मैं मानता हूँ लेकिन अपने पिता को भी समालना परिस्तिती को भी समालना बांसूरी का जो धैज यह और मैच्चोरीटी का मैंने दर्शन किया सुस्माजी का एक लगू स्वरूब मैं उस बेटी को बहुत आशिरवाद देता हूँ इस परिवार के दूख में हम सब उनके साथ है आदर पूरवक नमन करते हुए उनको सर्धानी देते हुए हम उन आदर्शों पर चलने का प्रयास करें यही शक्ति प्रभू हमें दे धन्वा